दोस्तों स्वराज का सबसे छोटा मिनी ट्रेक्टर बाजार में आ गया है इस ट्रेक्टर का नाम है कोड यानि कि स्वराज कोड स्वराज के इस कोड ट्रेक्टर से किसानों की बागवानी खेती में मेहनत खत्म होगी और ये ट्रेक्टर बागवानी खेती के अधिकांस कार आ खीमत लेकिन दोस्तों जानने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया दोस्तों तो अवसी कर दें सत्य साथ दोस्तों वेल आइकन की घंटी को जोड़ दबाएं और दोस्तों लाइक को सेर भी करें दोस्तों भारती बागवानी की परैसानी को देखते विए स्वराज ट्रेक्टर कोड का निर्माड किया गया है ये क्रिसी समाधान सोदेशी रूप से डेजाइन किया गया है सबसे सकरी और सबसे हलकी राइड मसीन स्वराज कोड बागवानी खेती में करांती लाएगा स्वराज कोड का उपयोग करके किसान विभिन फलों और सबज की खेती के लिए संकरी पक्तियों में इंटर कल्चर आपरेशन कर सकेंगे इसके अत्रिक इस मसीन का छोटा टर्निंग रेडियस बागवानी फसलों की खेती करने वाले छोटे खेतों में बहतर गत्सीलता प्रदान करता है कोट ट्रेक्टर जो है बागवानी खेती से भूम में खेती की जा सकती है जिससे किसानों की आए में ब्रधी होती है दोस्तों अब हम जानते हैं कि स्वराज कोड ट्रेक्टर के स्पेसिफिकेशन के बारे में तो इसका ब्रांड जो है इसका 12 हासपावर का है इंजन पे ट्रोल चालित है 2WD है इस्टेरिंग इसकी मेक पेःपरसेंट ब्रेक है एर कूल है गिर जो इसके हैं तीन है यहने की हई-2 लोह और रिवर्स और इंधन टैंग जो इसका है डस लीटर है उब फयर्वर्वर्व इस पीड़ जो है क्मजह साल कर 17 किलोमेटर प्रतिए और ब्रink है और इंजन इसका है 389C और आरपीम जो है इसका 3600 आरपीम है और लिफ्टिंग कैपिसिटी जो है 250 किलोग्राम है इसकी हाइड जो है 118 सेंटीमीटर है इसके टायर के साइज जो हैं दोस्तों जो आगे के टायर के साइज है वो 4 गुणे 9 है और पीछे के टायर के साइज जो है 6 गुणे 14 है और इस का वजन दोस्तों जो है 455 kg है और इसमें जो दो खास फीचर्स और हैं उनके बारे में भी आप लोग जान ले सबसे पहले है दो दिसात्मक यानि कि ट्रेक्टर आगे और पीछे दोनों तरीके से चल सकता है क्योंकि आगे अगर कोई आप इसमें इंट्रूमेंट लगाते हैं तो आप पीछे से इसे चला सकते हैं और अगर पीछे जो है वो आप आगे की तरफ चला सकते हैं और अपनी सीट भी आप आगे से पीछे लगा सकते हैं और पीछे से आगे लगा सकते हैं और दूसरा जो इसका खास फीचर है जो ground clearance दोस्तों इसका ground clearance जो है adjustable है यानि कि इसका minimum ground clearance है 250 mm है और maximum जो है इसका 550 mm है यानि कि आप उचे और नीचे इसको आसानी से कर सकते हैं दोस्तों इनी खास फीचर्स की औजे से ये tractor जो है बागवानी और सबजी की खेती के लिए बहुत ही आराम दायक है दोस्तों इसकी कीमत जानने से पहले हम लोग जान लेते हैं कि ये tractor कैसे काम करता है फिर जानेंगे इसकी कीमत के बारे में करते हैं झाल्पाइब हो बाइब हो गे दो जाल थाल दोस्तों ये ट्रेक्टर जो है कुछ ही प्रदेशों में अभी मार्केट में आया है तो सुराज कोड जो शुरुवाती दौर में गुजरात, करनाटक, आंध प्रदेश और तेलांगना में सुराज डीलर्शिप में लांच किया गया है और जल्द ही चर्णबत तरीके से अनिराजियों में भी ये सुरू किया जाएगा अब बात रही दोस्तों ट्रेक्टर की कीमत की, तो दोस्तों मैं बता दूं कि इसकी कीमत जो है एक लाख साथ हजार से लेकर एक लाख असी हजार रुपे तक है तो दोस्तों अगर आप भी इस ट्रेक्टर के बारे में बिचार कर रहे हैं तो आप नजदी की सोरूम से जाकर इसकी पूरी जानकारी हासिट कर लें लेकिन दोस्तों अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो अवसी कर दें सथ सथ दोस्तों लाइक वाड़ सेर भी करें जाए किसान दोस्तों